हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे Teach Coders चैनल पे। आज हमारा जावास्क्रिप्ट का पांचवा video है। इसमें हम जावास्क्रिप्ट के वेरिएबल के बारे में सीखेंगे तथा इसका यूज क्यों और कैसे करते हैं। तो आइए सबसे पहले समझते हैं JavaScript Variable होता है क्या। JavaScript Variable कीवर्ड या कंटेनर है जिसे हमारे कोई भी वैल्यू या इंफॉर्मेशन को एक जगह स्टोर करती है। अब हम जावास्क्रिप्ट को क्यों यूज करते हैं इसे समझते हैं। मान लीजिए आपको कुछ स्टेटमेंट जैसे कि Teach Coders प्रिंट करना है, तो इसके लिए आप document dot write Teach Coders लिखेंगे। अब इसी स्टेटमेंट को तीन बार प्रिंट करना हो तो आप इसे तीन बार document dot write Teach Coders, document dot write Teach Coders, document dot write Teach Coders लिखेंगे। इस स्टेटमेंट में प्रॉब्लम होती है जहां पर आपको एक हज़ार बार लिखना पड़ेगा और यदि इसमें कुछ कुछ चेंज करना हो तो आपको एक हज़ार स्टेटमेंट में जाकर के चेंज करना पड़ेगा, जो कि बहुत लंबा प्रोसेस हो जाता है। इससे बचने के लिए हम वेरिएबल का यूज करते हैं। तो आइए हम समझते हैं इसका यूज कैसे करेंगे। यहाँ पे हमने ए नाम का वेरिएबल लिया है जो कि वैर है, उसके अंदर हम Teach Coders का यूज किए हैं। मतलब Teach Coders जो हो गया, जो मेरा वैल्यू हो गया, एन ए का वैल्यू हो गया और ए हो गया जो वेरिएबल का नाम हो गया, मतलब ए हो गया वेरिएबल नेम हो गया, Teach Coders उसके वैल्यू हो गया। अब इस वैल्यू को हम कैसे यूज करेंगे, तो डॉक्यूमेंट डॉट राइट के अंदर हम ए को ए को रख देंगे तो उसके वैल्यू प्रिंट हो जाएगा। और ऐसे हमको जितनी बार चाहें उतनी बार डॉक्यूमेंट डॉट राइट को हम पेस्ट करते जाएंगे, उतना प्रिंट होते जाएगा। और मान लीजिए कि अब, अब आपको चेंज करना पड़ेगा तो यहाँ पे आपको इजी हो जाएगा, क्योंकि आप एक ही जगह यहाँ पे Teach Coders में जाकर के एक ही जगह चेंज करते तो हो जाता। तो अब हम वेरिएबल कितने प्रकार के होते हैं ये देखते हैं। वेरिएबल तीन प्रकार के होते हैं, वैर, लेट, कॉन्स्ट। तो सबसे पहले वैर के बारे में देखते हैं। वैर को डिक्लेयर करने के लिए वैर कीवर्ड के साथ यूज करते हैं। इसे मेनी टाइम डिक्लेयर कर सकते हैं। यह रीअसाइनेबल वेरिएबल है। अब हम लेट के बारे में देखते हैं।
लेट को डिक्लेयर करने के लिए लेट कीवर्ड का यूज़ करते हैं। इस, इसे एक ही टाइम डिक्लेयर करेंगे। यह रीअसाइनेबल वेरिएबल है, मतलब कि वैर को आप डिक्लेयर मेनी टाइम कर सकते थे और इसको एक ही टाइम डिक्लेयर करेंगे। अब देखते हैं कॉन्स्ट को। कॉन्स्ट कीवर्ड को डिक्लेयर करने के लिए कॉन्स्ट, कॉन्स्ट कीवर्ड का यूज करेंगे। सॉरी, माफ कीजिएगा, कॉन्स्ट वेरिएबल को डिक्लेयर करने के लिए कॉन्स्ट कीवर्ड का यूज करेंगे। इसे एक ही टाइम डिक्लेयर किया जाता है, इसे रीअसाइन नहीं किया जाता है, मतलब यह, यह रीअसाइनेबल वेरिएबल नहीं है। कुल मिलाकर के इसे दोबारा आप चेंज नहीं कर सकते हैं, एक बार करने पे इसमें इसे एडिट नहीं कर सकते हैं। तो आइए अब हम इसका प्रैक्टिकल करके देखते हैं। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि हमने एच टी एम एल डॉक्यूमेंट पहले से बना रखा है। इसके अंदर हम एक स्क्रिप्ट टैग का यूज किए हैं। अब हम सबसे पहले बाहर वेरिएबल के बारे में एग्जाम्पल देखते हैं। तो इसे डिक्लेयर करने के लिए सबसे पहले हमें बाहर कीवर्ड का यूज करना पड़ेगा। अब हमें कोई नाम देना पड़ेगा, इसका नाम देते हैं हम ए। ए, उसके बाद इसको वैल्यू को इसमें हम कोई वैल्यू असाइन करेंगे। तो हम सबसे पहले स्ट्रिंग वैल्यू के साथ आपको दिखाते हैं। तो स्ट्रिंग को डिफाइन करने के लिए सबसे पहले हम कोस्ट का यूज किए हैं और इसमें हम अपना वैल्यू रखेंगे। तो हम अपना स्ट्रिंग वैल्यू रखते हैं हेलो। ओके, अब ये देखते हैं प्रिंट हो रहा है या नहीं। नहीं प्रिंट होगा। क्यों नहीं प्रिंट हुआ? क्योंकि हमने इसे प्रिंट कराया ही नहीं। तो इसे प्रिंट कराने के लिए सबसे पहले हमें इसे प्रिंट कराने के लिए सबसे पहले हमें document, document dot write, write का फंक्शन ले लिए हैं। तो इसमें हमें क्या करना पड़ेगा, ए को यहाँ रखना पड़ेगा। उसके बाद अब ये देखिए प्रिंट हो जाएगा। देखिए बिल्कुल प्रिंट हो गया।
अब हम चाहते हैं कि नहीं, मेरा इसमें टेक्स्ट टीच रहता, तो हम क्या कर सकते हैं, और हम प्रिंटिंग में चेंज करना चाहते नहीं है, तो क्या करेंगे, var a is equal to teach, यहाँ पे हम वैल्यू को असाइन करेंगे टीच, टीच वैल्यू को हम असाइन कर रहे हैं। तो इसमें, इसमें क्या होगा, अगर इस टाइप से देते हैं तो क्या होगा, टीच प्रिंट होगा या हेलो प्रिंट होगा? ठीक है, टीच प्रिंट होगा, क्योंकि पहले बाहर ए चेक किया, हेलो मिला, फिर दोबारा इसको एक वेरिएबल दोबारा डिक्लेयर मिल रहा है, इसे ही हम डिक्लेयर बोलते हैं। दोबारा डिक्लेयर मिल रहा है ए के नाम के वेरिएबल को, और इसमें वैल्यू को किस, किसके वैल्यू मिल रहा है, टीच वैल्यू, तो इसलिए टीच प्रिंट करेगा। ये देख लीजिए टीच, बिल्कुल सही। और अब री असाइन के बारे में देखते हैं, ये क्या होता है, वैर होता है जो इसे मल्टीपल डिक्लेयर कर सकते हैं, इसको तो हम मल्टीपल भी डिक्लेयर कर सकते हैं। जैसे कि देखिए वैर ए, यहाँ पे हम लिख दिए जैसे कि राम, तो राम प्रिंट होगा, इसको मल्टीपल डिक्लेयर कर सकते हैं। अब देखिए राम प्रिंट होगा, तो इसे ही बोलते हैं मल्टीपल, मल्टीपल डिक्लेयर, मतलब उस वेरिएबल को बार बार डिक्लेयर करना, एक ही वेरिएबल को बार बार डिक्लेयर करना, उसे हम डिक्लेयर कर मल्टीपल डिक्लेयर कहते हैं। तो यह होता बाहर हो जा होता है जो मल्टीपल डिक्लेयर होता है, और यह री असाइन भी होता है। तो हम देखिए अब डिक्लेयर नहीं करते हैं, सिर्फ इसके वैल्यू को हम दोबारा इसमें रीराइट करा रहे हैं, मतलब रिप्लेस करवा रहे हैं। तो यहाँ पे हम सोहन लिख देते हैं, S O H A N Sohan, ठीक है। अब देखिए सोहन, सोहन भी प्रिंट हो जाएगा, सोहन भी प्रिंट हो गया। अब थोड़ा सा एग्जाम्पल हम आपको न्यूमेरिक के साथ भी दे देते हैं, इसमें हम न्यूमेरिक वैल्यू को भी हम रख सकते हैं। तो न्यूमेरिक वैल्यू के लिए हमें क्या करना होगा, वैर जो वैल्यू लेना चाहते हैं, var a is equal to ten. यहाँ पे स्टार कोस्ट क्यों नहीं लिए, क्योंकि कोस्ट में हम स्ट्रिंग वैल्यू को डालते हैं, ये कोस्ट नहीं न्यूमेरिक वैल्यू है, तो इसलिए हम न्यूमेरिक डालते हैं।
टेन प्रिंट कर दिया। तो आप थोड़ा सा यहाँ पे चेक करिए, अगर हम इसको दोबारा हम इसको ऐसे ये, ये मान लेते हैं तो क्या होता, तो भी प्रिंट होगा, क्योंकि ये आपका ये स्ट्रिंग वैल्यू समझेगा लेकिन स्ट्रिंग को प्रिंट कर देगा। लेकिन इसी चीज को हम अगर ऐड करना होता, var b, var b equal to twenty रखते हैं, ठीक है, equal to twenty, twenty डाल दीजिए इसमें, स्ट्रिंग टाइप का ही डाले हैं। और अब इसको हम जोड़ते हैं, सॉरी ऐड करते हैं, तो हमें क्या करना पड़ेगा, एक var सी लेते हैं, var c equal to a plus b, a plus b, और यहाँ पे प्रिंट करा लेते हैं हम सी को, ओके सी को। Then देखते हैं क्या होता है। यहाँ पे देख सकते हैं आप क्या हो रहा है, दस बीस आ गया, दोनों को एज it is print कर दिया, कर दिया ना। अगर हमें ऐड करना हो तो हम क्या करेंगे, तो स्ट्रिंग नहीं न्यूमेरिक चाहिए, इसलिए हमें ये स्ट्रिंग का जो कोस्ट लगाए थे वो उसे हटा देंगे। तो अब देखिए क्या होता है, यहाँ पे आपने देख लिया ये थर्टी हो गया, दस बीस थर्टी, टेन और ट्वेंटी थर्टी हो गया, ओके। तो आप तक आपका ये क्लियर हो गया बाहर के बारे में। अब हम देखते हैं लेट के बारे में। तो लेट को डिक्लेयर करने के लिए सबसे पहले लेट कीवर्ड का यूज करेंगे। लेट, लेट ए नाम करके हम वेरिएबल लेते हैं, इसको रखते हैं हेलो, हेलो, ठीक है। और इसे हम प्रिंट कराने के लिए डॉक्यूमेंट डॉट राइट फंक्शन में हम इस किसको रख देंगे, ए को रख देंगे। अब हम प्रिंट कराते हैं, अब ब्राउज करा करके देखते हैं, तो देख रहे हैं हेलो प्रिंट हो रहा है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, फिर से दोबारा हम लेट लेते हैं, लेट ए दोबारा डिक्लेयर कर रहे हैं, इसमें बर्ड लिखते हैं, हेलो वर्ड। तो क्या प्रिंट होना चाहिए आपके हिसाब से, बर्ड। लेकिन ब्राउज करके देखने के बाद पता चलेगा कुछ भी नहीं प्रिंट हुआ। क्यों? कंसोल एरर देख लीजिए, Identifier A has already been declare है। ए क्या बोल रहा है? ए पहले से डिक्लेयर है। तो आप जानते हैं कि इसको एक ही बार डिक्लेयर कर सकते हैं। तो इसे हम हटा देते हैं, कमेंट करते हैं। अब देखिए क्या होगा, प्रिंट हो जाएगा। सॉरी, आपको तो ये पहले वाला दिखा रखा था, इसलिए हम इसको ही प्रिंट करा के दिखाते हैं। और ये देख सकते हैं बर्ड भी प्रिंट हो गया। अब आप अब रीअसाइन करके देखिए इस वैल्यू को। ए is equal to यहाँ पे हम डाल देते हैं Teach Coder, टी ई ए हो गया। अब इसे आप ब्राउज करके देखिए Teach Coders. तो आप ये समझ गए होंगे कि इसे हम इसे हम डिक्लेयर एक ही बार करेंगे, लेकिन वैल्यू को रीअसाइन हम बार बार करेंगे। जैसे कि दोबारा हम इसमें देखिए, दोबारा इसमें हम दोबारा इसके वैल्यू को रीअसाइन कर लेते हैं, मोहन लिख देते हैं यहाँ पे, M O H A N, Mohan, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा कि आपका मोहन मोहन प्रिंट कर दिया, जो लास्ट का वैल्यू रहेगा उसको प्रिंट कर दिया। मतलब इसके वैल्यू को हम रीअसाइन कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कॉन्स्ट के बारे में। तो कॉन्स्ट को डिक्लेयर करने के लिए हमें सबसे पहले कॉन्स्ट कीवर्ड का यूज करना पड़ेगा। तो आइए देखते हैं, सी ओ अब ए नाम कर का इसके कोई वेरिएबल लेना पड़ेगा जो कि हमने लिया है ए नाम से। इसमें कोई वैल्यू को असाइन करा, करना पड़ेगा। तो हेलो वर्ड लिखते हैं, हेलो। अब इसे हमें प्रिंट कराने के लिए डॉक्यूमेंट डॉट राइट और जो फंक्शन रखेंगे उसमें हम ए को रख देंगे, देन ये प्रिंट हो जाएगा। आप देख लिए कि हेलो वर्ड प्रिंट हो गया। हम जानते हैं कि कॉन्स्ट को एक ही बार डिक्लेयर करते हैं, लेकिन हम जान करके जानते हुए भी गलती अपने करते हैं कि आखिर होता है क्या, ये देख रहे हैं। अब लीजिए हो क्या रहा है। अब ये एरर आएगा, ये एरर देख सकते हैं आप, ये has already, A has been, has already been declared, ये ऑलरेडी, ये पहले से डिक्लेयर है। तो अब रीअसाइन करके भी हम देख लेते हैं। रीअसाइन करने के लिए हमको कोई कीवर्ड का यूज ज़रूरत नहीं पड़ेगा, डायरेक्ट उसके उस वेरिएबल के नाम के साथ हम वैल्यू को असाइन कर देते हैं, उसे रीअसाइन करते हैं। अब देखते हैं क्या हो रहा है। तो आइए देखते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं असाइन टू कांस्टेंट वेरिएबल, मतलब इसको आप रीअसाइन भी नहीं कर सकते हैं, इसलिए नहीं रखना पड़ेगा।
अगर टॉपिक से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट डालिएगा। मुझे उम्मीद है कि यह video आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा video तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए धन्यवाद।